नेक्स्ट आता है आपका सिटीजनशिप एक्ट, ठीक है। सिटीजनशिप पार्लियामेंट ये लॉ पास कर, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा गया है कि पार्लियामेंट जो है आ, के पास पावर होगी कि वो कानून पास करके ये बता सकता है कि किसके पास नागरिकता होगी या नहीं होगी, उसकी रूल्स रेगुलेशंस क्या होंगे। तो इसके तहत पार्लियामेंट ने एक कानून पास किया था सिटीजनशिप एक्ट 1955, ठीक है। बट रिसेंटली सिटीजनशिप उसमें भी बहुत बार अमेंडमेंट की गई, बट जो सबसे कल ही न्यूज में आया है, आज के सारे न्यूज़पेपर में हेडलाइन है, ठीक है, आज सब सारे न्यूज़पेपर की हेडलाइन में है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019, ठीक है। ये काफी ज्यादा चर्चित रही, काफी ज्यादा विवाद में रही, बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुए, दो तीन महीने दिल्ली में शाहीन बाग में बहुत प्रोटेस्ट हुए। 2020 में फिर कोविड आया, उसके बाद जो है जो है कह लीजिए ये प्रोटेस्ट खत्म हुए। कल ही इसकी गाइडलाइंस को इंप्लीमेंट किया गया है, कल के ही दिन 11 मार्च के दिन, आज 12 मार्च है, कल के दिन इसको पास किया गया। तो ये इसके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेपर में, सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है। तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 में क्या कहा गया था, इसमें यह कहा गया था कि तीन देश पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में से जो माइनॉरिटीज हैं, छह माइनॉरिटीज, जिसमें हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, पारसी, बुद्धिस्ट और जैन, ये छह रिलीजियस जो माइनॉरिटीज हैं इन देशों में, इन तीन देशों में, वो जो भारत में आई हैं इलीगली 31 दिसंबर 2014 तक उनको भारत की नागरिकता दी जाएगी। और इसमें जो है कुछ कंडीशंस को रिलैक्स किया गया, जैसे जनरली जो टाइम पीरियड था उसको कम किया गया और उनको भारत की नागरिकता दी जाएगी। अब इसमें दोनों तरीके के जो है तर्क दिए गए, ठीक है, इसके पॉजिटिव में और नेगेटिव में थोड़ा सा मैं तर्क बता देता हूं। देखो, इसके पॉजिटिव में यह तर्क दिया गया कि देखिए जब देश का विभाजन हुआ था तब ये कहा भी गया था उस समय पर महात्मा गांधी जी के द्वारा भी कि जो भी माइनॉरिटीज वहां पर रह रही हैं, जब भी उनको कभी लगेगा कि लाइक उनको वहां पर अपनी धार्मिक स्वतंत्रता नहीं है तो वो भारत में आ सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सरकार जो है उसी हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा कर रही है। ये माइनॉरिटीज परसिक्यूटेड हैं, किस तरीके से सिंस इंडिपेंडेंस पिछले 75 सालों में जो माइनॉरिटीज की परसेंटेज है इन तीन देशों में वो लगातार कम होती जा रही है और बहुत सारे लोग अपने कह लीजिए अपने जीवन को बचाने के लिए, अपनी धार्मिक स्वतंत्रता को, अपनी जीवन पद्धति को बचाने के लिए भारत में आए हैं और उनको हम नागरिकता दे रहे हैं। ये लॉजिक जो है दिया गया। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में भी बहुत सारे लोग हैं जिनको अभी तक भारत की नागरिकता नहीं दी गई है। जब 2019 में जो 370 और 35 ए खत्म किया गया, उसके बाद जब सरकार ने कहा कि हम उनको भी नागरिकता देंगे जो बहुत सालों से यहाँ पर रह रहे हैं पर जिनके पास भारत की नागरिकता नहीं है। अब इसका काउंटर पॉइंट ये कहा गया कि सीधा सीधा जो है, मतलब जो इसके विरोध में थे उन्होंने कहा कि ये सिर्फ रिलीजन के basis पे कैसे हो सकता है, क्योंकि ये सीधा सीधा वायलेशन है आर्टिकल 14 का, राइट टू इक्वालिटी का। आप आ, सीधा रिलीजन के basis पे आप नागरिकता नहीं दे सकते क्योंकि हम एक सेकुलर देश हैं। और परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज की अगर आप बात कर ही रहे हैं तो पाकिस्तान में अहमदिया मुस्लिम्स हैं, उनको भी परसिक्यूशन है, उनको भी माइनॉरिटीज माना जाता है, तो उनको क्यों नहीं अलाउ किया जा रहा। फिर ये कहा गया कि श्रीलंका में तमिल हैं, जो हिंदू तमिल्स हैं, उनको क्यों नहीं अलाउ किया जा रहा। तीसरा इसमें विरोध था जो असम में, ठीक है, और जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, खैर इसमें एक्सेप्शन रखी गई है, असम और जो नॉर्थ ईस्ट के बाकी राज्य हैं उनमें जिन जो ट्राइबल एरियाज है जिनमें इनर लाइन परमिट है उनपे ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है लागू नहीं होगा। मतलब उनका ये कहना था कि हमारी जो ट्राइबल कल्चर है, अगर यहाँ पर बाहर के लोग आके सेटल हो जाएँगे तो धीरे धीरे क्या होगा कि हमारी जो एक मतलब हमारा ट्राइबल कल्चर है ये डाइल्यूट हो जाएगा। तो ये कहा गया कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बट प्रॉब्लम ये है कि जो नॉन ट्राइबल एरियाज हैं उनके भी लोग ये नहीं चाहते हैं। एग्जाम्पल असम में बात करें कि वो उनका ये कहना है कि जैस, जैसे बहुत सारे बंगाली हिंदूज जो हैं, किसी भी धर्म के हो, बंगाली हिंदूज हो, बंगाली मुस्लिम्स हो, हम उनको नहीं आने देना चाहते क्योंकि इससे हमारा असमीज कल्चर जो है डाइल्यूट होगा। तो इस तरीके से जो डिमांड है नॉर्थ ईस्ट के बाकी राज्यों में भी थी। तो ये है कुछ उनके अगेंस्ट में क्रिटिसिज्म इस सिटीजनशिप अमेंडमेंट को लेकर। इसमें एक और तर्क दिया जाता है कि जैसे जो त्रिपुरा राज्य है, त्रिपुरा राज्य में अगर आप देखेंगे वहाँ की जो ट्राइब्स हैं, त्रिपुरी ट्राइब जो है वो क्या है, वो आ, मतलब वहाँ पे रूलिंग ट्राइब थी या रूल करती थी, ठीक है, देबर्मास जो है रूल करते थे। पर अब धीरे धीरे क्या हुआ, 71 के बाद जो बहुत सारे बंगाली हिंदूज हैं वो वहाँ पर सेटल हो गए। अब जो बंगाली हिंदूज हैं वो मेजॉरिटी में हो चुके हैं। इवन सरकार में पॉलिटिकली भी बंगाली हिंदूज ही रूल करते हैं। अगर आप बीजेपी से पहले सीपीएम की सरकार थी, वहाँ पर वहाँ पर भी बंगाली मुख्यमंत्री थे, ठीक है, मानिक सरकार। और अब भी जो है, फिर उसके बाद विप्लव देव बने, अब मानिक साहा है, डॉक्टर मानिक साहा है, वो भी बंगाली हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो वहाँ की इंडिजीनियस ट्राइब्स थी, ठीक है, वो जो है माइनॉरिटी में हो चुकी हैं और जो बंगाली हिंदूज हैं त्रिपुरा में वो मेजॉरिटी में हो चुके हैं। तो ये सेम चीज कहीं असम में या बाकी राज्यों में ना हो जाए, तो ये उनका विरोध है। तो दो तरीके के विरोध हैं कि अच्छा, एक और विरोध है कि इसको NRC के साथ भी जोड़ा जोड़ा जा रहा है। बट इसमें थोड़ा सा एक पॉइंट मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। CAA जो है वो किसी भी की citizenship लेने की बात नहीं करता, citizenship देने की बात करता है, ठीक है। ये एक पॉइंट है यहां पर, वो ये नहीं कहता कि इसकी citizenship चली जाएगी। दूसरा चीज ये है, NRC क्या है? NRC है national register of citizens. Citizens का एक रजिस्टर बनाया जाएगा, ठीक है, जिसमें बताया जाएगा कि ये एक मतलब कह लीजिए आप एक लेखा जोखा रखा जाएगा, ठीक है, और उसमें भी जो है citizenship जो है वो आप कह सकते हैं एक्सक्लूसिव है और उसमें जो है कुछ सर्टन बातें हैं, बट दोनों साथ में नहीं है, CAA और NRC। But हाँ, लाइक अगेन पॉलिटिकली फिर उसको कई बार बहुत लोग कहते हैं कि नहीं नहीं ये जुड़ा हुआ है, uh, ये एक पर्टिकुलर कम्युनिटी या पर्टिकुलर रिलीजन को के काउंटर में या उनके अगेंस्ट में किया गया है। तो ये इसके दोनों पक्ष जो है मैंने आपके सामने रख दिए हैं, ठीक है, इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स आपके सामने रख दिए हैं।